तो भाई क्या हमें WWE बेवकूफ़ बना रही है Seth Rollins और ब्रॉन्सन रीड के नाम पर? आई I mean mean, जो स्टोरी लाइन चल रही है कि Seth Rollins और ब्रॉन्सन रीड ज्वाइन करेंगे ब्लड लाइन को सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम्स के लिए। तो देखो यार मुझे ऐसा लग रहा है कि WWE जो चीज़ हमें दिखा रही है वही चीज़ के साथ में वो सर्वाइवर सीरीज में जाने वाली है। देखो ऐसा हो सकता है कि वॉर गेम्स के अंदर हमें फाइनल बॉस The Rock का रिटर्न देखने को मिल जाए, बट भाई मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि अगर वो रिटर्न करते भी हैं तो वो वॉर गेम्स में तो कम्पीट नहीं करने वाले। इसके अलावा यार Cody Rhodes के लिए क्या प्लान है सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम्स के लिए, वो कल की स्मैकडाउन के अंदर हमें पता चलेगा, क्योंकि अगर Cody Rhodes Kevin Owens के पीछे जा रहे हैं तो भाई वो Roman Reigns की टीम को ज्वाइन नहीं करने वाले वॉर गेम्स के लिए। इसके अलावा यार नेक्स्ट वीक की जो मंडे नाइट रॉ है उसको WWE ने पहले से टेप कर लिया है, जिसमें भाई हमें ये देखने को मिला है कि Seth Rollins और ब्रॉन्सन रीड का जो मैच हुआ था वहां पर ब्रॉन्सन रीड की जीत हुई है सोलो सिकोआ के इंटरफेरेंस की वजह से। एंड फिर Seth Rollins की हेल्प के लिए वहां पर हमें जे उसो, जिमी उसो और सैमी ज़ेन भी देखने को मिले हैं। तो भाई यहाँ से तो साफ ही लग रहा है कि WWE Seth Rollins और ब्रॉन्सन रीड को ही वॉर गेम्स में ऐड करवाने वाली है। इसके अलावा यार CM Punk के फैंस के लिए खुशखबरी ये है कि भाई CM Punk हमें सर्वाइवर सीरीज में देखने को मिलने ही वाले हैं। अब उनका मैच होगा या फिर नहीं होगा भाई इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। फिलहाल हम लोग बात कर लेते हैं कल होने वाली स्मैकडाउन की। तो भाई कल की स्मैकडाउन के अंदर मोटर सिटी मशीन गन्स जो है वो अपनी टैग टीम चैंपियनशिप को डिफेंड करने वाली हैं स्ट्रीट प्रॉफिट्स के खिलाफ, एंड वो सक्सेसफुली अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड कर लेंगी। वहीं नाया जैक्स जो है वो अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करने वाली हैं नायोमी के खिलाफ, और यहाँ पे भी मुझे ऐसा लग रहा है कि नाया जैक्स सक्सेसफुली अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड कर लेंगी। इसके अलावा कल केविन ओवेंस और Cody Rhodes के बीच में भी हाथापाई हो सकती है भाई साहब, क्योंकि रैंडी ऑर्टन को तो उन्होंने ठिकाने लगा दिया है और केविन ओवेंस का भाई अल्टीमेट जो टारगेट थे वो Cody Rhodes ही थे। तो कल इन दोनों के बीच में हमें ब्रॉल देखने को मिल सकती है। वहीं भाई कल हमें स्मैकडाउन पे Seth Rollins भी देखने को मिल सकते हैं, जो कि Roman Reigns को डायरेक्टली मना करें कि भाई मैं नहीं आना चाह रहा तेरी टीम में। वैसे Roman Reigns भी भूखे नहीं है भाई Seth Rollins को अपनी टीम में लाने के लिए। तो आप लोगों का इसके ऊपर क्या विचार है कमेंट में बता सकते हो। बाकी वीडियो के अंदर इतना ही। WWE की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।